आपका हर एक फील्डर दोषी है मेरे हिसाब से। तो यहाँ पर जिस तरीके से आप ओवर थ्रोज कर रहे हो या आप ग्राउंड फील्डिंग कर रहे हो, कैचेस ड्रॉप कर रहे हो, विकेट कीपिंग में गलतियां कर रहे हो, नो बॉल्स डाल रहे हो, फ्री पे छक्के खा रहे हो, मतलब एक नहीं सिलसिलेवार तरीके से लगातार गलतियां हुई हैं आज।
एग्जैक्टली। और चिराग, सबसे बड़ी चीज यही है कि ये टीम अभी छोटी है सामने, आप इससे ही जीतने में आपके पसीने छूट रहे हैं।
हम्म
लेकिन अगर आप देखें यहीं पे बड़ी टीम होती वो आपको फिर छोड़ती नहीं है। यहाँ पे इन गलतियों का बहुत बड़ा आपको भुगतान करना पड़ता है।
बिल्कुल।
और सबसे बड़ी चीज ये कि युवा जनरेशन है यहाँ पे, इनको हुआ क्या है इस तरह की फील्डिंग। चलिए मैं मान सकता हूं कि एक बार मिसफील्ड हो जाए, लेकिन इंटेंट मुझे ग्राउंड पे आज नजर आ नहीं रहा है बिल्कुल भी किसी भी खिलाड़ी में। कप्तान में ही वो इंटेंट नजर नहीं आ रहा। कप्तान अपना खड़ा है, देख रहा है, ओवर थ्रो हो रहे हैं, गुस्सा कर रहा है। Yashasvi जायसवाल ने वो थ्रो करी ना, बैकअप हो रहा है, शिवम दुबे इधर खड़े हैं, मतलब कोई स्ट्रैटेजी नहीं है। मुझे ऐसा लग रहा है पहले वाले मैच का ही इनके अंदर भूत दोबारा से आ गया है। फिर वही कैजुअलिटी यहाँ पर नजर आ रही है कि कैजुअल यार हो जाएगा, अरे जीत जाएंगे। अरे ऐसे नहीं, जो बॉक्सेस है, फील्डिंग कोच आपके टी दिलीप ये देख रहे होंगे ना, उन्होंने नोट्स बनाने शुरू कर दिए होंगे कि अगर ये बंदा टीम में आता है तो इसको क्या क्या करवाना है। अप्रोच पे बहुत बड़ा सवाल है यहाँ पे। टीम इंडिया की अप्रोच बहुत ज्यादा निराशाजनक रही है। चौथे टी ट्वेंटी I में पहली पारी में अगर आप देखें, उम्मीद ये होगी कि बल्लेबाज जीत सकते हैं, जितवा सकते हैं इस मैच को यहाँ पे, लेकिन जिस तरह की गेंदबाजी, जिस तरह की फील्डिंग खासकर, और उस पर जो कहते हैं ना चेरी ऑन द केक, वो थी शुभमन गिल की कप्तानी, जिसमें कोई इंटेंट, कोई स्ट्रैटेजी कुछ नजर नहीं आ रहा है। तुषार देशपांडे पिट रहे हैं, उनसे कराते रहो, खलील अहमद पिट रहे हैं, उनसे कराते रहो। किस स्ट्रैटेजी के साथ जा रहे हो, क्या स्पिनर्स को यूज करना है, कहां यहां पे तेज गेंदबाजों को यूज करना है, कुछ नहीं पता है। पूरी तरह से मेरे हिसाब से यहां पे कप्तानी में अभी तक सफल नजर नहीं आए शुभमन गिल।